सदगुरु सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय। दोस्तों, जेटी अपडेट्स यूट्यूब चैनल पर आज हम आपको ले चल रहे हैं शिर्डी वाले साईं बाबा के दर्शन करवाने। इंदौर से शिर्डी जाने का सबसे सुविधाजनक मार्ग है बाय रोड। आप अपनी कार से या ओवरनाइट बस से आसानी से 400 किलोमीटर का सफ़र आठ घंटों में पूरा कर सकते हैं। बस आपको रात को मिलेगी, जो सुबह आपको शिरडी पहुँचा देगी। हम परिवार के साथ इंदौर से ओवरनाइट बस में यात्रा कर सुबह पहुँच गए साईनाथ महाराज के धाम शिरडी। शिरडी पहुँचने के बाद होटल ढूँढने की कवायद शुरू हुई। हालाँकि शिरडी धाम से महज एक किलोमीटर की दूरी पर काफ़ी होटल है, जहाँ पर आप काफ़ी रियायती दरों में कमरा ले सकते हैं। होटल मिलने के बाद हम पहुँचे साईं बाबा के दर्शन करने के लिए। हालाँकि अंदर मोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक सामान ले जाने की मनाही है। आप अपना मोबाइल मंदिर दर्शन के लिए लगने वाली लाइन से कुछ दूरी पर स्थित लॉकर में रख सकते हैं, ताकि आप जैसे ही बाहर निकले तो आपको अपना मोबाइल व अन्य सामान मिल जाए। श्री साईं बाबा के दर्शन करने के बाद जैसे ही आप बाहर आते हैं तो आप श्री साईनाथ महाराज के अनन्य भक्तों की समाधि स्थल के भी दर्शन कर सकते हैं, जिन्होंने साईं बाबा के साथ काफ़ी लंबा समय गुजारा और उनका सानिध्य प्राप्त किया। इसके बाद समाधि स्थल एवं मंदिर परिसर से बाहर निकलते ही द्वारका माई के दर्शन कर सकते हैं, जहां श्री साईनाथ महाराज अपने भक्तों के साथ वार्तालाप करते थे और उनके समस्त कष्टों को दूर करते थे। द्वारका माई से महज कुछ दूरी पर चावड़ी स्थित है, जहां पर बाबा अपने भक्तों के साथ जुलूस के माध्यम से पहुंचते थे और वहां पर विश्राम करते थे। द्वारका माई के पास से जाने वाले रास्ते पर आपको दक्षिण मुखी हनुमान जी का मंदिर भी मिलेगा। इसके साथ ही चावड़ी के नज़दीक साईं बाबा के अनन्य भक्त अब्दुल बाबा का घर दिखाई पड़ेगा, जहां आप दर्शन करने जा सकते हैं। इसके साथ ही चावड़ी के आसपास साईं बाबा के अनन्य भक्तों के घर भी देखने को मिलेंगे, जिसमें बायजामा, महालसापति, लक्ष्मीबाई शिंदे पाटिल के घरों को देख सकेंगे। श्री साईनाथ के दर्शन करने के बाद महाप्रसाद लेने के लिए मंदिर से महज एक किलोमीटर की दूरी पर श्री साई प्रसादालय है, जहां पर आप निशुल्क भोजन कर सकते हैं टोकन प्राप्त करके जब आप इस प्रसादालय में प्रवेश करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर एक समय में 1500 लोग एक साथ बैठकर भोजन कर सकते हैं। यह प्रसादालय सुबह छह बजे से लेकर रात के एक बजे तक खुला रहता है। वहीं साई प्रसादालय में भोजन परोसने वाली टीम भी उतने ही उत्साह के साथ भोजन परोसती है। हमने आपको कराए शिरडी के साईं बाबा के दर्शन। साईं बाबा से यही प्रार्थना है कि सभी को अपने श्री धाम बुलाकर उनकी मनोकामना को पूरा करें। हमारे दर्शक जो इस वीडियो को देख रहे हैं, उनकी भी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो। ओम साई राम।